Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 14। The diameter of a roller is 84 centimetre and its length is 120 centimetre. तो एक रोलर का जो पहिया होता है उस पहिए को मैंने यहाँ बना दिया है और इस पहिया का जो लेंथ है वो दिया हुआ है और डायमीटर दिया हुआ है, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक जो ये डायमीटर है वो दे दिया है, कितना दे दिया है 84 सेंटीमीटर। तो ये आपका है 84 सेंटीमीटर और 120 सेंटीमीटर इसका लेंथ है। 120 सेंटीमीटर क्या है इसका, यहाँ से लेकर के यहाँ तक लेंथ है। अब ये बोल रहा है कि यदि इसको इस पे रिवॉल्व करते हैं, मतलब रिवोल्यूशन करवाते हैं, मतलब एक्चुअली रोलर क्या करता है, रोड पर चलता है या फिर किसी खेत में या किसी फील्ड में उसको प्लेन करता है। तो यदि हम एक फील्ड ले लें, एक फील्ड है हमारे पास, वो दिया हुआ है इसमें, ठीक है, कह रहा है कि इट टैक्स, अब बोला है कि इट मतलब कि ये जो रोलर है वो टैक्स मतलब लेता है 500 कंप्लीट रिवोल्यूशंस, 500 कंप्लीट रिवोल्यूशंस लेता है moving once over to level a playground. तो ये मान लीजिए कि यही है आपका playground, ठीक है, और इस playground को लेवल करना है। लेवल करने का मतलब क्या कि इसकी यदि इसमें जो अर्थ है, जो मिट्टी है, वो यदि यदि मतलब कि जैसे कि ऊंचा होगा नीचा होगा, ऐसा कुछ फील्ड में होगा, तो उसको बराबर करने के लिए, पूरा प्लेन करने के लिए हम इस रोलर का यूज करेंगे। तो बोल रहा है कि जब इसको हम रोलर को ला रहे हैं यहाँ पर, तो जब हम यहाँ पर ला करके मान लीजिए कि यहाँ पर ला दिए और इसको रोटेट करवा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर जब रोटेट करेगा ये, तो ये एक बार करेगा तो कुछ एरिया कवर करेगा, है कि नहीं। इसे रोटेट करेगा तो एक बार किया यहाँ से इतना, यहाँ से यहाँ तक एरिया कवर करेगा एक बार में मान लीजिए, फिर दूसरी बार करेगा तो फिर ये इतना एरिया कवर करेगा मान लीजिए, ठीक है। मतलब ऐसे ही रोटेट करते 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 ये करते करते कितनी बार में करेगा, टोटल 500 कंप्लीट रिवोल्यूशंस लेगा। तो ये हमें पता करना पड़ेगा ना कि एक रिवोल्यूशन करने में ये जो रोलर है वह कितना एरिया कवर कर रहा है। यदि हम ये निकाल लें, है कि नहीं, यदि हम ये निकाल लें कि एक बार ये रोलर जब रिवॉल्व करता है तो कितना एरिया कवर करता है, उसी एरिया में यदि हम मल्टीप्लाई कर दें 500 से तो निकल जाएगा total area of the playground. क्यों? क्योंकि ये जो रोलर है वो 500 कंप्लीट रिवोल्यूशंस में पूरे playground को कवर कर ले रहा है। यहाँ बोला है बिल्कुल, है कि नहीं, it takes 500 complete revolutions moving once over to level a playground. मतलब एक बार कंप्लीटली ये जाने के लिए, कंप्लीट रोल करने के लिए 500 रिवोल्यूशन ले रहा है ये रोलर, तब जाकर के इस फील्ड को, इस playground को लेवल कर पा रहा है। तो हमें करना क्या होगा, हमारा स्ट्रेटजी ये होगा सॉल्व करने का कि पहले पहले हम निकालेंगे area of area covered in one revolution by the roller, ठीक है। एक बार रिवॉल्व करने पर कितना होता है, तो ये समझिए थोड़ा यहाँ ध्यान से कि यदि ये रोलर एक बार रिवॉल्व करता है तो ये जितना इसका curved surface area है, जितना इसका curved surface area है, केवल उतना ही कवर कर पाएगा एक बार रिवॉल्व करने पर। ये बात समझ में आ रही है? मतलब आपको ये समझना होगा पूरी तरह से। मैंने ये जो पहला वीडियो बनाया है इसका समझाने के लिए, वो मैंने ये बताया था कि यदि कोई ऐसा पेपर का बना हुआ कोई Cylinder है, यदि बीच में से आप यहाँ से कैंची से काट दें, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एक प्लेन पेपर बन जाएगा, राइट। और ये जो प्लेन पेपर आएगा ये एक्चुअली यही होगी area of this curved surface area, ठीक है। तो यहाँ पर भी तो वही होगा, यदि एक बार रिवॉल्व करेगा तो ये एक बार रिवॉल्व करने का एरिया उतना ही आएगा जितना इस प्लेन पेपर का ये जो खुल करके जो बनेगा, इस रोलर, रोलर को काट करके जो बनेगा ये प्लेन करके जो एरिया उतना ही कवर करेगा। तो यहाँ भी वही कॉन्सेप्ट है और उसी कॉन्सेप्ट के अनुसार समझना है, ठीक है। मतलब एक बार रिवॉल्व करने पर जो एरिया कवर करेगा वो उतना ही करेगा जितना इसका curved surface area है। तो हम पहले निकालते हैं इसका एक बार रिवॉल्व करने पर जितना एरिया कवर करेगा उसको। तो हम लिखते हैं यहाँ पर कि एरिया कवर्ड बाई, अच्छा कवर्ड बाई की जगह पे हम लेवल्ड बाई करते हैं ना, area levelled by, area levelled by the roller in one revolution, by the roller, by the roller in one revolution, in one revolution. तो कितना होगा, ये एरिया उतना ही होगा जितना इस रोलर का curved surface area होगा, is equal to curved surface area of the roller, ठीक है। तो यहाँ पर curved surface area of the roller कैसे निकालेंगे, बस वही formula two pi R H, right. ये हो जाएगा two into twenty two by seven into radius दिया हुआ है सब कुछ, एटी फोर diameter दिया हुआ है, diameter दिया है एटी फोर सेंटीमीटर, तो आप यहाँ से Radius निकाल सकते हैं क्या, फोर्टी टू सेंटीमीटर। यहाँ पर लिखेंगे आप forty two multiplied by H, height कितना है वन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है, सेवन वन सेवन और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, और मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो होगा ये कितना, तो ये हो जाएगा forty four, forty four multiplied by ये सिक्स ट्वेल्व जा कितना होता है सेवेंटी टू, जीरो हो जाएगा। और यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मिल जाएगा हमें उतना एरिया जो कवर होगा एक बार रिवॉल्व करने पर। तो फोर्टी फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो मिलेगा आपको, देखिए फोर टू जा एट, फोर टू जा एट हो जाएगा और सेवन टू ऐड करिए, सेवन टू ऐड करने पर मिलेगा नाइन और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स, थ्री कैरी ओवर और सेवन फोर जा twenty eight, twenty eight and twenty eight and three, twenty eight and three thirty one, इतना मिल जाएगा टोटल। और ये जीरो बढ़ जाएगा, ये जीरो भी रहेगा। तो इतना क्या हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना हो गया area covered in one revolution. अब हमें निकालना है कि area covered in 500 revolutions. तो 500 रिवोल्यूशन में निकालने के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, है कि नहीं। मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई कर देना होगा इस वन रिवोल्यूशन में जितना बार आ रहा है, वन रिवोल्यूशन में जितना भी एरिया आ रही है, इतना आ रही है, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे 500 से, तो आ जाएगा टोटल एरिया। तो हम यहाँ लिखेंगे since area of area of the playground, यही पूछा है एरिया ऑफ द playground, ठीक है, is equal to area covered by the roller, by the roller in 500 revolutions, ठीक है। और जो area covered by the roller in 500 revolutions होगा वो होगा area covered in one revolution multiplied by 500। तो area covered by one revolution multiplied by 500 means 500 multiplied by इतना three thousand sorry thirty one thousand six hundred eighty centimetre square. अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो देखिए जीरो तीन जीरोज हैं यहाँ पर, तीन जीरोज पहले बढ़ा लीजिए, वन टू एंड थ्री, और फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, फाइव एट जा फोर्टी का जीरो, फोर कैरी ओवर, फाइव सिक्स जा thirty, thirty and four, thirty four का फोर, थ्री कैरी ओवर, फाइव वन जा five and three, five and three eight, पाँच फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब इतना सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। हमें करना क्या है, इसको मीटर स्क्वायर में चेंज कर लीजिए ताकि ये सिंपल थोड़ा छोटा हो जाए। तो यहाँ पर कर सकते हैं one five eight four one two three four, centimetre की जगह आप लिखेंगे वन अपान हंड्रेड का स्क्वायर, तब हो जाएगा मीटर स्क्वायर। तो ये हो जाएगा one five eight four one two three four multiply by one upon, ये हो जाएगा हंड्रेड स्क्वायर करेंगे तो one two three four metre square. देखिए यहाँ पर चार जीरोज और फोर जीरोज कैंसिल आउट हो जाएंगे। फाइनली मिल जाएगा आपको one thousand five hundred eighty four metre square and this is the area of the playground. ठीक है, तो इसमें कुछ कंसेप्ट यही था बस कि यदि रोलर का एक रिवोल्यूशन में हम एरिया निकाल लेते हैं तो 500 रिवोल्यूशन करने पर ये पूरा playground कवर कर ले रहा है, इसलिए इस पूरे playground के एरिया जो है इक्वल हो जाएगा 500 से जब मल्टीप्लाई कर देंगे एक बार में जो रिवॉल्व करता है उससे। तो वही हमने करके यहाँ पर निकाल लिया। And this is your answer. Thank you so much for watching, bye.